हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का संकल्प इंस्टीट्यूट के यूट्यूब चैनल EduSankalp पे। सो, आज हम एसएससी का सीजीएल लेक्चर सेकंड स्टार्ट करने जा रहे हैं। ठीक है जी, मैं आपसे डिस्कस करूंगा जीएस पोर्शन। हम लेक्चर फर्स्ट ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आज लेक्चर सेकंड स्टार्ट करते हैं। तो let's start then, right. चलो, Which one of the following is not included while estimating national income through income method? So answer is option A rent, no, option second mixed income, option 3 pension, yes. The answer is pensions. जब हम नेशनल इनकम को एस्टिमेट करते हैं जी तो हम पेंशन को कैलकुलेट नहीं करते, right. Option C is pensions, ये करेक्ट आंसर है। डन। चलो next, taxation is tool of, taxation किस चीज का टूल है? ठीक है, तो इसका आंसर है जी monetary policy, fiscal policy, price policy या वेज पॉलिसी। तो इसका आंसर है जी fiscal policy. Fiscal policy is made by the government, government of India बनाती है फिस्कल पॉलिसी और टैक्स, टैक्स सेट करती है government. So it is the tool of fiscal policy. Done ji. Monetary policy बनाती है आरबीआई और फिस्कल पॉलिसी बनाती है गवर्नमेंट। तो इसका करेक्ट आंसर है जी ऑप्शन सेकंड। डन। चलो नेक्स्ट देखते हैं जी, ग्लोबलाइजेशन मीन्स, ठीक है, बड़ा फेमस मॉडल हुआ LPG, liberalisation, privatisation, globalisation. So globalization means option first is integration of economy, option second is integration of financial market, option third is integration of the domestic economy with the world economy. Yes, this is the correct answer. Option 3 क्या कह रही है जी, integration of domestic economy with the world economy. पहले जैसे इंडियन इकोनॉमी क्या थी, क्लोज्ड इकोनॉमी थी, फिर 1991 में हमने एलपीजी मॉडल इंट्रोड्यूस किया और इंडियन इकोनॉमी को वर्ल्ड इकोनॉमी के साथ इंटीग्रेट किया। हम ग्लोबलाइजेशन मॉडल पे गए, इंडिया में बहुत सारी FDI, FDI I, that is globalisation. Done. चलो जी next, which is the artificial port of India? इनमें से कौन सा इंडिया का एक आर्टिफिशियल पोर्ट है? So first is Kandla port, नहीं जी नेचुरल पोर्ट है। सेकंड is Mangalore port, ये भी नेचुरल पोर्ट है। थर्ड is Chennai और Madras, yes Chennai port is an artificial port, ठीक है जी। और जो हल्दिया पोर्ट है option fourth, that is a riverine port, ठीक है। और जो हमारा कांडला पोर्ट है वो क्या है जी, कांडला पोर्ट, अ, हमारा है टाइडल पोर्ट, यहाँ पे टाइड्स आई रहती हैं। Done. And Haldia is a riverine port. और लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या है जी, ऑप्शन सी। डन। चलो next, the Nobel prize was institute by the country. Nobel prize इनमें से कौन सी कंट्री देती है जी? इसका करेक्ट आंसर है स्वीडन। नोबेल प्राइज स्वीडन देती है on the will of Alfred Nobel, ठीक है जी। अल्फ्रेड नोबेल की विल पे दी जाती है, ही इन्वेंटेड डायनामाइट, है ना। 1901 में स्टार्ट किया गया नोबेल प्राइज।
सिक्स फील्ड में नोबेल प्राइज दिया जाता है जी, कौन कौन सी? Physics, chemistry, physiology, economics, literature and peace. Apart from the Nobel peace prize, बाकी पाँचों नोबेल प्राइज कौन देता है? स्वीडन। और जो नोबेल पीस प्राइज है वो मिलता है जी नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो में, ठीक है जी। और कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट इंडियन, पहले इंडियन कौन थे जिन्हें नोबेल प्राइज मिला जी? रविंद्रनाथ टैगोर। सॉरी पेन थोड़ा सही काम नहीं कर रहा। रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है जी, वॉज the first Indian जिन्हें क्या मिला? Nobel prize. Done. और किस में मिला? लिटरेचर में, in 1913 for his book Gitanjali, Gitanjali collection के लिए, राइट। चलो नेक्स्ट देखते हैं जी। Which one of the following motion is related with the union budget? इनमें से कौन सा मोशन बजट से रिलेटेड है? फर्स्ट is adjournment motion, नहीं जी। सेंशर मोशन नहीं। Cut motion, yes this is the right answer. Cut motion budget से है, ठीक है। ये लोकसभा के मेंबर की पावर है, ठीक है, कि जब गवर्नमेंट कोई फाइनेंस बिल इंट्रोड्यूस करती है तो वो उसको अपोज कर सकता है, और ये स्पीकर की परमिशन के साथ इंट्रोड्यूस किया जाता है कट मोशन। तो उसका करेक्ट आंसर क्या है जी? Option C, cut motion. चलो next, directive principle of state policy in the Indian Constitution were taken from the Constitution of, बहुत फेमस और इजी क्वेश्चन है जी। इसका करेक्ट आंसर है आयरलैंड। डीपीएसपी हमने कौन सी कंट्री से बोरो की है जी? आयरलैंड से, right. These are the guidelines for welfare of society, directive principles. Constitution के पार्ट फोर्थ एंड आर्टिकल 36 टू 51 में आते हैं हमारे directive principles. Done. Doctor B R Ambedkar ने इन्हें क्या बोला है जी? Novel feature of the Indian Constitution, directive principles को, ठीक है जी। Sorry, next, as per the Indian Constitution the right to property is a, Indian Constitution के अकॉर्डिंग राइट टू प्रॉपर्टी कौन सा राइट है? डन। सो अभी फंडामेंटल राइट ये नहीं है, ठीक है जी। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट के साथ ये फंडामेंटल राइट की लिस्ट में से खत्म हो गया, ठीक है। Now it is a legal right. इसका करेक्ट आंसर है जी option, option third, legal right. Directive principles, sorry, right to property is now legal right under article 300 A of the Indian Constitution, ठीक है जी। चलो next, the success of democracy depends upon, ठीक है जी, डेमोक्रेसी की जो सक्सेस है वो किस चीज पे निर्धारित करती है जी? First is right to criticise, second is right to association, third is right to personal liberty या राइट टू प्रॉपर्टी। सो इनमें से जो करेक्ट आंसर बनता है जी वो बनता है राइट टू पर्सनल लिबर्टी, ठीक है। डेमोक्रेसी का फायदा ही तब है ना जब आपको पर्सनल लिबर्टी है, अगर आपको पर्सनल लिबर्टी है तभी डेमोक्रेसी है। सो इसका करेक्ट आंसर है जी ऑप्शन थ्री, ठीक है जी, right to personal liberty. Next, Who is the chairman of SEBI? SEBI के चेयरमैन कौन है जी? ठीक है, SEBI first of all SEBI क्या चीज़ है? SEBI Securities Exchange Board of India, right. और सेबी के जो इस टाइम चेयरमैन है that is Madhabi Puri Buch and she is the first women chairman of SEBI. ठीक है जी, पहली फीमेल है जो सेबी की चेयरमैन बनी है, कौन? माधबी पुरी बुच। ठीक है जी, एंड सेबी कब बना जी? 1992 में। SEBI was established in 1992। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट देखते हैं। Which of the following, which of the following mountains do not forms rain shed area? इनमें से कौन सी माउंटेन है जी जो रेन शेड एरिया नहीं बनाती? So option first is Aravallis. Aravallis बनाती हैं जी, जो बे ऑफ बंगाल से मॉइस्चर लेके विंड्स चलती हैं, अरावलीज उनको ईस्ट साइड में रोक लेती हैं। इसी कारण जो अरावलीज का वेस्ट साइड है, जो राजस्थान का वेस्टर्न पार्ट है, that is a desert. ठीक है जी, तो अरावलीज रेन शेड एरिया बनाती हैं। नीलगिरी हिल्स, ठीक है जी, ये नहीं बनाती। गैरो हिल्स, खासी हिल्स ये भी बनाती हैं। तभी मेघालय में एक साइड बहुत बारिश होती है क्योंकि गैरो हिल्स, खासी हिल्स बारिश को रोक लेते हैं। ठीक है, एक साइड हो जाते हैं बारिश। सो इसका करेक्ट आंसर है जी option second, Nilgiri hills. Next, Kalinga war took place in which year? ठीक है जी, कलिंगा वॉर कौन से ईयर में हुई? इसका करेक्ट आंसर है जी ऑप्शन ए 261 बीसी। ठीक है, कलिंगा वॉर हुई 261 बीसी में बिटवीन अशोका एंड कलिंगास। ठीक है, यही वो वॉर है जिससे अशोका का मन बदल गया, उसने लड़ाई छोड़ के पीस का रास्ता अपना लिया और बुद्धिज्म अडॉप्ट कर लिया। ठीक है, बुद्धिज्म अडॉप्ट करके वो शांति के रास्ते पे चला गया इस वॉर के बाद, कलिंगा वॉर। डन। नेक्स्ट देखते हैं जी, the Akal Takht was built by. ठीक है जी, हरिमंदिर साहिब में, अमृतसर में अकाल तख्त साहिब कौन से गुरु ने बनवाए? इसका करेक्ट आंसर है जी गुरु रामदास नहीं जी, गुरु तेग बहादुर जी नहीं, इसका करेक्ट आंसर है option 3 Guru Hargobind ji. Guru Hargobind ji is the correct answer. Akal Takht was built by Guru Hargobind ji. जो सिखों के 5 तख्त हैं उसमें से सबसे सुप्रीम तख्त या सुप्रीम बॉडी है अकाल तख्त साहिब। ठीक है, इन्हें बोला जाता है सिफ्ती दा कर। ठीक है जी, सिफ्ती दा कर, राइट। नेक्स्ट देखते हैं जी, next, who was the regent of Akbar in his early days? जब अकबर बहुत छोटा था तो उनका रीजेंट कौन, अकबर को कौन लीड करता था? इसका करेक्ट आंसर है जी ऑप्शन सेकंड बैरम खां। ठीक है, Bairam Khan was the guardian of Akbar. Akbar became the king at the age of 14. 14 साल की एज में अकबर क्या बना, राजा बना। ठीक है, बहुत छोटा था तो उस टाइम अकबर को किसने लीड किया? बैरम खां ने। 14 साल की एज में अकबर ने लड़ी second battle of Panipat with Hemu. ठीक है, तो अकबर तो बच्चा था, तो अकबर को किसने लीड किया जिस टाइम? बैरम खां। तो इसका correct answer is option second Bairam Khan. Done.
चलो नेक्स्ट देखते हैं जी। Before assuming the office of the Sultan of Delhi, Balban was the prime minister of which sultan? अच्छा, बलबन जब सुल्तान बना दिल्ली का, दिल्ली सल्तनत में, ठीक है जी, स्लेव डायनेस्टी में, तो वो उससे पहले कौन से सुल्तान का प्राइम मिनिस्टर था? सो उसका करेक्ट आंसर है जी, ऑप्शंस देखते हैं। Option first is Nasiruddin Mahmud, yes this is the correct answer. Balban से पहले जो राजा था दिल्ली सल्तनत का नसीरुद्दीन महमूद, ठीक है, ही वॉज द किंग, और उनके दरबार में जो प्राइम मिनिस्टर था वो था बलबन, घियासुद्दीन बलबन, ठीक है जी। Correct answer is option first. Next, which one of the following is known as brown coal? इनमें से कौन से कोल को ब्राउन कोल बोला जाता है? सो फर्स्ट is anthracite नहीं जी, बिटुमिनस नहीं, कॉक नहीं, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ लिग्नाइट। लिग्नाइट जो कोल है बहुत सॉफ्ट होता है, ब्राउनिश कलर का सॉफ्ट कोल है, इसे बोलते हैं brown coal, that is lignite, option fourth. Next चलते हैं जी, Vikram Sarabhai space centre is at. Vikram Sarabhai space centre कहाँ पे है? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट तिरुवनंतपुरम केरला, ठीक है जी। विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर कहाँ पे? तिरुवनंतपुरम केरला। इन्हें बोला जाता है father of Indian space industry, ठीक है जी। जो इंडियन स्पेस प्रोग्राम, जो इंडियन स्पेस प्रोग्राम है वो किसने स्टार्ट किया? विक्रम साराभाई ने। इनके नाम पे जो स्पेस सेंटर है वो तिरुवनंतपुरम केरला में। So correct answer is option first Thiruvananthapuram Kerala. Next देखते हैं जी, Which one of the following is known as the pearl city? हीरे मोती जवाहरात। सो पर्ल सिटी किसे बोला जाता है? इसका correct answer is option fourth Hyderabad, ठीक है जी। हैदराबाद को बोलते हैं pearl city of India because यहाँ पे पर्ल कटिंग की या पर्ल्स की बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, फैक्ट्रीज हैं, इसलिए बोला जाता है pearl city of India Hyderabad. Famous for Hyderabadi biryani. It is the capital of Telangana. चलो नेक्स्ट देखते हैं जी, Madhya Pradesh is the largest producer of, ठीक है, इनमें से मध्य प्रदेश किसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है? इसका करेक्ट आंसर है जी कॉटन, नहीं कॉटन का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है गुजरात, ठीक है। ऑयल सीड्स नहीं जी, option third is pulses, yes pulses is the correct answer. Madhya Pradesh is the largest producer of pulses in India, right. और ओवरऑल वर्ल्ड में भी इंडिया सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है पल्सेस का, और इंडिया में है मध्य प्रदेश। चलो नेक्स्ट देखते हैं जी, Which planet in our solar system is nearly as big as Earth? ठीक है, Mercury, Mars, Venus. Correct answer is Venus, क्योंकि वीनस को बोलते हैं अर्थ ट्विन, अर्थ का ट्विन बोलते हैं। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट साइज अर्थ के इक्वल है जी वीनस का, ठीक है। जो correct answer is option third Venus, ठीक है। Venus is morning star, evening star, hottest planet of the solar system, ठीक है जी। सबसे पास में मरकरी है, ये स्टूडेंट्स का कंसर्न रहता है कि सन के सबसे पास मरकरी है, लेकिन फिर भी वीनस हॉटेस्ट प्लेनेट क्यों है? Because Venus is consisted of 97% CO2, इसमें 97% कार्बन डाइऑक्साइड है, इसलिए ये हॉटेस्ट प्लेनेट है, ठीक है जी। होपफुली आपकी कंफ्यूजन दूर होगी होगी। Next, in onion the edible part is, onion में एडिबल पार्ट कौन सा है? So option first is leaf, नहीं। Option second root, no. Option third stem, yes. Stem is the edible part of the onion. And एक बात ध्यान रखना जी, onion is a underground stem. Generally हम कंसिडर करते हैं कि जो चीज अंडरग्राउंड उगती है वो रूट होगी, बट नहीं, कुछ स्टेम्स भी होती हैं जो अंडरग्राउंड होती हैं। So onion is a underground stem, ठीक है जी। और अनियन कौन सी स्टेम है? Onion is a bulb stem, ठीक है जी। इसका करेक्ट आंसर है option 3 stem. Onion and garlic both are the bulb stem. Next देखते हैं जी, the drone in honey bee are, honey bees में ड्रोन किन्हें बोला जाता है जी? इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट फर्टाइल मेल। जो फर्टाइल मेल होता है हनी बीज में उसे बोलते हैं drone. Next, of which tissue nails, hoofs and horns are made up of, ठीक है जी। हूफ्स एंड हॉर्न्स किस चीज के बने होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है first is cutoid, wrong answer. Chitin ये भी नहीं है जी। Option third is keratin, yes. Nails, hoofs and horns are made up of keratin, ठीक है जी, केराटिन से बनती हैं ये तीनों चीजें। Next, haemoglobin has highest affinity to, ठीक है जी। Option first is oxygen, second is carbon dioxide, third is carbon monoxide. Yes, this is the correct answer. Option third is the correct answer, carbon monoxide. Carbon monoxide जब हेमोग्लोबिन में मिलती है तो ये क्या बनाती है? कार्बोक्सिल हेमोग्लोबिन, ठीक है, जिससे ऑक्सीजन में, जिसमें सॉरी, ब्लड में हमारे ऑक्सीजन की सप्लाई कट ऑफ हो जाती है, आरबीसी ऑक्सीजन नहीं कैरी कर पाते और सफोकेशन के कारण या एस्फिक्सिएशन के कारण पर्सन की डेथ हो जाती है, ठीक है जी। So correct answer is carbon monoxide.
Next, which chromosomal combination is responsible for maleness in man? ठीक है जी, इनमें से कौन सा क्रोमोसोम्स का कॉम्बिनेशन है जो मैन में मेलनेस क्रिएट करता है? XO, wrong answer, triple X ये होता ही नहीं है ऐसे, ठीक है। Option third is X X, no ये फीमेल, फीमेलनेस क्रिएट करता है। And option fourth is X Y, yes this is the right answer, ठीक है। X Y chromosome are responsible for maleness, है ना, इन, इन ह्यूमंस, राइट। चलो, और मेल में होते हैं एक्स वाई क्रोमोसोम और फीमेल में होता है X X chromosome. When X Y chromosome meets, ठीक है, मेल ऑफस्प्रिंग्स का बर्थ होता है, and when X X chromosomes meet और then female offspring का बर्थ होता है, ठीक है जी। चलो next, the Newton first law is also called as, Newton के फर्स्ट लॉ को क्या बोलते हैं? लॉ ऑफ इनर्शिया, ठीक है, ये तो हमने स्कूल में बहुत बार पढ़ा, that is law of inertia, ठीक है जी, करेक्ट आंसर है ऑप्शन सेकंड। चलो, if we want to calculate the pressure of a liquid at the bottom of a vessel, the quantity which is not required to determine it is, अगर हम किसी लिक्विड, हाँ लिक्विड का प्रेशर कैलकुलेट करना चाहते हैं तो इनमें से कौन सी चीज़ हमें डिटरमाइन या ज़रूरी नहीं है, ठीक है। First is height of the liquid column, ये ज़रूरी है जी। Second is surface area of the bottom of the vessel, third is density of liquid, and fourth is acceleration due to the gravity at the bottom of the vessel. So its correct answer is option second, surface area of the bottom, ठीक है जी। Surface area of the bottom of the vessel ये हमें नहीं चाहिए, इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है अगर हम किसी लिक्विड का प्रेशर कैलकुलेट कर रहे हैं। Done. Next, the water from a hand pump, the water from hand pump is warm in winter because, सर्दियों में जब हैंड पंप से पानी निकलता है तो वो थोड़ा वार्म क्यों होता है, ठीक है, जबकि ठंड है, ठंड में तो ठंडा होना चाहिए पानी, लेकिन ये वार्म क्यों रहता है? सो, चलो ऑप्शंस देखते हैं जी। First is our body is cold in winter and the water appears to be warm, नहीं, ये कोई मतलब नहीं बनता। Option second, the temperature inside the earth is higher than the atmospheric temperature, yes this is the correct answer. Earth के इंटीरियर का टेम्परेचर एक्सटीरियर के टेम्परेचर से ज़्यादा होता है, ठीक है, बाहर ठंडी होती है और अर्थ के इंटीरियर में क्या होता है जी, टेम्परेचर वार्म होता है, गर्म होता है, इसलिए पानी वार्म रहता है अर्थ के इंटीरियर में। This is the reason, right. चलो next, a water tank appears shallower when it is viewed from top due to, जब हम कहीं टॉप से एक वाटर टैंक को देखते हैं, आपने भी नोटिस किया होगा, जब हम किसी स्विमिंग पूल को देखते हैं, वाटर टैंक को देखते हैं, ऊपर से देखते हैं तो वो बहुत कम गहरा दिखता है, ठीक है, ऐसा लगता है कि बिल्कुल साथ में जैसे उसका बेस है, बिल्कुल पास में बेस है, ठीक है।
ये क्यों होता है जी, ऐसा क्यों होता है? इसका आंसर है that is due to reflection of light. Reflection of light के कारण, ठीक है, हमें उसकी डेप्थ नहीं पता चलती और हमें वो बहुत क्लोजली दिखता है, ठीक है। So correct answer is reflection, option second. Next, small and cheap computers built into several home appliances are of which type? Mainframe computers, ठीक है जी, option first. Next, Thangta martial arts belong to which Indian state? Thangta is a dance form as well as martial arts. It belongs to the state of Manipur. ठीक है, थैंगटा हमारी इंडिजीनियस मार्शल आर्ट्स है और ये इंडिया की मणिपुर स्टेट से बिलोंग करती है, राइट। नेक्स्ट लिखो जी, the chief source of naphthalene is. Naphthalene का सबसे बड़ा सोर्स कौन सा है या सबसे मेन सोर्स कौन सा है? तो option are coal tar, diesel, charcoal या camphor. So option first is coal tar. This is the major source of naphthalene, right? Coal tar. Next, why is water not suitable for putting out a petrol fire? अगर आ, किसी प्लेस पे पेट्रोल से आग लग गई है, है ना, या पेट्रोल को आग लग गई है, या जैसे फिलिंग स्टेशन हमारे पेट्रोल पंप होते हैं, अगर उस पर आग लग गई है, ठीक है, तो वहाँ पे पानी इतना सही क्यों नहीं है, सूटेबल क्यों नहीं है, हम पानी से आग क्यों नहीं बुझा पाते, ठीक है, हम उसकी जगह सैंड, सॉइल या फिर आ, का, ये फायर एक्सटिंग्विशनर, ये चीज़ें क्यों यूज़ करते हैं, प्रेफर करते हैं, ठीक है जी। तो अकॉर्डिंग टू ऑप्शन देखते हैं, the oxygen content of water is isolated by the petrol and thus it helps in burning. नहीं जी, रॉन्ग आंसर है। Option second is petrol is too inflammable to be extinguished by water, ये भी गलत आंसर है। Third is the heat required for combustion of petrol is very low, नहीं जी। Option fourth is water being heavy slips below petrol which thus remains in contact with air and burns. हाँ जी, देखो हम आप पानी के ऊपर पेट्रोल डालो, पेट्रोल ऊपर तैरेगा हमेशा, ठीक है जी, because water is heavier than petrol, ठीक है। तो हम जब पेट्रोल के ऊपर पानी डालते हैं तो एक तो पानी स्लिप ऑफ हो जाता है, एक तो पानी हैवी है पेट्रोल से, वो नीचे की तरफ गिर जाता है और जो पेट्रोल है वो चिकना है, ठीक है, तो उसके कारण पेट्रोल स्लिप ऑफ हो जाता है। जब पेट्रोल स्लिप ऑफ होता है, सॉरी पानी स्लिप ऑफ हो जाता है, तो स्लिप ऑफ होने के कारण वो पानी को एक्सटिंग, जो पेट्रोल में आग लगी हुई है उसको एक्सटिंग्विश नहीं कर पाता ढंग से, ठीक है जी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर्थ, ठीक है जी। पानी हैवी होने के कारण एक तो स्लिप ऑफ हो जाता है और दूसरा पेट्रोल चिकना होता है तो उसके ऊपर पानी रेजिस्ट नहीं कर पाता। डन जी, चलो Next, milk is, milk क्या है जी? इमल्शन है, सस्पेंशन है, फॉर्म है या जेल है? So milk is emulsion. Liquid में, ठीक है, जो फैट डिसॉल्व होता है that is milk, so milk is emulsion. Water में जो फैट डिसॉल्व होता है उसे इमल्शन बोलते हैं। मिल्क क्या चीज़ है? इमल्शन है। डन, इसका correct answer is emulsion first. Next, the chemical substance present in bones and teeth is, ठीक है जी, हमारी बोन्स में और टीथ में कौन सा केमिकल सब्सटेंस है इनमें से? बड़ा मतलब कॉमन सा एंड इजी आंसर है, इसका आंसर is calcium phosphate. ठीक है, हमारे बोन्स में और टीथ में क्या पाया जाता है जी? कैल्शियम फॉस्फेट, जो इसको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है। डन, चलो नेक्स्ट देखते हैं जी, social forestry is, social forestry क्या होती है? Done, so growing different types of plants together on private land, नहीं जी, this is not social forestry. Second is management of forest by cooperative societies, yes this is the social forestry. Cooperative societies जब फॉरेस्ट की मैनेजमेंट करती हैं उसे हम क्या बोलते हैं जी? Social forestry. सो इस correct answer is option second, social forestry. Done. Next, next देखते हैं जी, which of the following exhibits unidirectional flow in an ecosystem? ठीक है, इकोसिस्टम इनमें से कौन सी चीज का फ्लो यूनिडायरेक्शनल है? First is light, second is energy, third is water, fourth is biomass. So correct answer is energy. Energy unidirectional flow करती है इकोसिस्टम में। डन। नेक्स्ट देखते हैं जी, maximum permissible concentration of copper in drinking water in milligram per litre is, ठीक है जी, एक लीटर ड्रिंकिंग वाटर में कितने मिलीग्राम, ठीक है, कॉपर की कंसंट्रेशन परमिसिबल है मैक्सिमम? तो इसका correct answer is 0.01। Yes, option first is 0.0, नहीं सॉरी सॉरी, इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड 1 मिलीग्राम। ठीक है जी, एक लीटर में, ठीक है, एक लीटर में एक मिलीग्राम, ठीक है, जो कंसंट्रेशन है वो परमिसिबल है किस चीज़ की? कॉपर की। नेक्स्ट देखते हैं जी, Earth summit was held in, ठीक है जी, अर्थ समिट कब हुई थी, कहाँ हुई, हेल्ड इन? सो इसका आंसर है जी शिकागो नहीं, एडिलेड नहीं, लंदन नहीं, इसका करेक्ट आंसर है option fourth Rio de Janeiro. Rio de Janeiro में हुई थी जी अर्थ समिट, ठीक है, 1992 में। रियो डी जेनेरियो कहाँ पे? ब्राजील में। Next, who invented penicillin? Penicillin जिसको बोलते हैं हर मर्ज की दवा, है ना, remedy of all ills. Penicillin was invented by very famous person Alexander Fleming. So correct answer is option third, Alexander Fleming. He invented penicillin. Next, The coins of which of the following reveals their love for music. अच्छा, ये पूछा गया जी इनमें से कौन से किंगडम के कॉइन्स हैं जिससे पता चलता है कि उस किंगडम्स को म्यूजिक पसंद था, म्यूजिक से प्यार था, ठीक है। So option first is Mauryas, option second is Nandas, option third is Guptas and option fourth is Cholas. तो गुप्तास के जो कॉइन्स हैं जी, ठीक है, वो म्यूजिक के लिए प्यार को दर्शाते हैं गुप्तास, ठीक है। आप समुद्रगुप्ता के कॉइन्स देखोगे उसके पीछे वीणा बनी हुई है, ठीक है जी। So Guptas and Guptas introduced largest number of gold coins in India, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम का कि इंडिया में सबसे ज़्यादा गोल्ड कॉइन्स किसने इंट्रोड्यूस किए, इसका करेक्ट आंसर है गुप्तास। और एक क्वेश्चन और आता है जी कि इंडिया में सबसे पहले गोल्ड कॉइन्स किसने इंट्रोड्यूस किए, तो इसका करेक्ट आंसर है जी इंडो ग्रीक्स, ठीक है। सबसे पहले किसने किए, इंडो ग्रीक्स ने। They introduced gold coins in India, Indo Greeks, ठीक है जी। नेक्स्ट, ठीक है जी, मैं दोबारा लिख देता हूँ एक बार, Indo Greeks, they were the first to introduce gold coins in India, ठीक है। दो अलग अलग क्वेश्चंस है, ध्यान में रखना जी। Next, vitamin A is mainly stored in, जो हमारा विटामिन ए है, ठीक है, वो कहाँ पे स्टोर होता है, लंग्स में, किडनी में, ब्रेस्ट में या लिवर में। तो उसका करेक्ट आंसर है जी option fourth, liver. Vitamin A is stored in liver, ठीक है। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है जी, रेटिनॉल, और इसकी डेफिशिएंसी से नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है जी, रात को दिखने में प्रॉब्लम होती है, नाइट ब्लाइंडनेस या कलर ब्लाइंडनेस होती है, done vitamin A. Next, female Culex mosquito is vector of, ठीक है जी, फीमेल क्यूलेक्स मॉस्किटो इनमें से कौन सी डिजीज के वेक्टर है, answer is option second filariasis, ठीक है जी, फिलेरियसिस स्किन डिजीज है, ठीक है, इसको कौन कैरी करता है, female Culex mosquito. Next, isobar are lines displaying areas of equal. Isobar जो लाइंस हैं, ठीक है जी, जो हमारे ग्लोब पे बनी हुई हैं आइसोबार लाइंस, ये किस चीज़ को डिफाइन करती हैं, areas of equal. Option first is humidity, second is temperature, third is rainfall and fourth is atmospheric pressure. So isobar defines atmospheric pressure, ठीक है जी, option fourth is correct answer, atmospheric pressure, done isobars, ठीक है। और जो लाइन ऑफ इक्वल प्रेशर है उन्हें हम क्या बोलते हैं, isopleth. Line of equal pressure is known as isopleth, हाँ जी, चलो next, which of the rivers mentioned below flows into Rann of Kutch? इनमें से कौन सी रिवर है जो रन ऑफ कच्छ में फ्लो करती है? First is Sabarmati, second is Luni. Yes, Luni is the correct answer. ठीक है, लूनी रिवर है जो वो रन ऑफ कच्छ में जाके marshy lands of Rann of Kutch में जाके डिसअपियर हो जाती है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जी, disappears in marshy lands of Rann of Kutch. ठीक है, ये रिवर चलते चलते कॉम्पैक्ट हो जाती है, कॉम्पैक्ट हो जाती है, इसमें पानी कम हो जाता है और ये रन ऑफ कच्छ में जाके डिसअपियर हो जाती है। इसका correct answer is option second, Luni river. Next, thyroid gland is situated in our. Thyroid gland हमारे कहाँ बॉडी में कहाँ पे सिचुएटेड है? तो उसका करेक्ट आंसर है जी option second, neck. Thyroid gland is, uh, situated in our neck. This is the thyroid gland. ठीक है जी, इसमें से थायरोक्सिन हार्मोन जनरेट होता है, ठीक है, जो हमारी हार्ट बीट को इंडिपेंडेंटली कंट्रोल करता है, thyroxine. Done. Next, among the breeds of cows mentioned below which one is not indigenous? इनमें से कौन सी काउ की वैरायटी है जो इंडिजीनियस मतलब इंडिया से बिलोंग नहीं करती है, हमारी ओरिजिनल ब्रीड नहीं है। ठीक है जी, हम रखते हैं इंडिया में लेकिन हमारी ओरिजिनल ब्रीड नहीं है। तो इसका ऑप्शन, हाँ, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन फर्स्ट है जी, हॉलस्टीन फ्रीजियन। ठीक है, हॉलस्टीन फ्रीजियन नीदरलैंड्स की, नीदरलैंड्स की वैरायटी है। तो correct answer is Holstein, Holstein Friesian. बाकी गिर, रेड सिंधी एंड थरपरकार ये सारी इंडिया की, ठीक है, काउस की वैरायटीज है। डन जी। Next, the colour of star depends upon their, ठीक है जी, स्टार्स का कलर किस चीज पे डिपेंड करता है? स्टार्स का कलर डिपेंड करता है, ऑप्शंस में देखते हैं जी, सरफेस टेम्परेचर, प्रेशर, एज, नहीं, इसका करेक्ट आंसर है जी ऑप्शन फर्स्ट, सरफेस टेम्परेचर। ठीक है, जितना ज़्यादा, अ, टेम्परेचर होता है जी स्टार का, ठीक है, उसके ऊपर उसका कलर डिपेंड करता है। ठीक है, अ, star looks blue because they are hotter than the sun. बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पे और सन से भी ज़्यादा गर्म है, इसलिए हमें क्या दिखते हैं, ब्लूइश शेड में दिखते हैं स्टार्स। ठीक है जी, हम्म। नेक्स्ट देखते हैं, the percentage of irrigated land in India is, India में कितने परसेंटेज लैंड है जो इरिगेटेड है? तो इसका करेक्ट आंसर है जी ऑप्शन फर्स्ट 35%। ठीक है, ऑप्शन फर्स्ट इज 35%। ठीक है, this much percent of land is irrigated. ठीक है, और इंडिया का जो टोटल लैंड एरिया है वो कितना है जी, thirty two lakh eighty seven thousand two sixty three square kilometres, right. और इंडिया के, इंडिया के टोटल लैंड एरिया में जो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है वो एलुवियल प्लेन्स की है। ठीक है, एलुवियल सॉइल की है। 40% of land area of the total land of India is made by alluvial soil. Next, In which year Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana started? ठीक है जी, Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana वो स्टार्टेड इन 2019। इसके अंदर क्या है जी, एक साल में किसी भी किसान को, ठीक है, सिक्स थाउजेंड रुपीज़ की फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती है, uh, in the instalments of 3। ठीक है, दो दो हज़ार की तीन किस्तों में एक साल में छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं किसान को। ठीक है, that is Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi Yojana. Correct answer is option 3, 2019। Next, where is Deepor Beel lake situated? Deepor Beel lake कहाँ पे है? मध्य प्रदेश नहीं है जी, वेस्ट बंगाल नहीं है, ऑप्शन थर्ड बिहार नहीं जी, option fourth Assam. Yes, Deepor Beel lake is situated in Assam. और ये क्या है जी, वेटलैंड है। Deepor Beel lake is a wetland. So option fourth is the correct answer. Done. Next देखते हैं, which is the purest form of iron? इनमें से कौन सी फॉर्म आयरन की जो प्योरेस्ट है? Done. Pig iron, second is cast iron, third is wrought iron. Yes, wrought iron is the purest form of iron. ये आयरन की सबसे प्योर फॉर्म है जी, रॉट आयरन। डन। अच्छा, जब आयरन के ऊपर रस्ट होती है, ठीक है, तो उसको किस चीज़ से कोट किया जाता है ताकि, अ, आयरन के ऊपर रस्ट ना आए? ठीक है, सो एक प्रोसेस है galvanization of iron. Galvanization of, of iron is a process in which iron is coated with zinc. Iron के ऊपर जिंक की कोटिंग की जाती है to protect it from rust. ठीक है जी, चलो तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एसएससी के, SSC CGL exam के लिए। ठीक है, आज हमारी ये सेकंड वीडियो थी, सेकंड लेक्चर था। होपफुली आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होंगे, हुए होंगे और आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी। ठीक है, हम ये वीडियोस की जो हमारी सीरीज़ है इसको कंटिन्यूटी में करते रहेंगे। ठीक है, सो आपको सारी वीडियोस टाइमली मिले, आपके डाउट्स क्लियर हों तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को नॉलेज मिल सके और उनके डाउट्स क्लियर हो सकें। ठीक है जी, सो वीडियो को लाइक, लाइक करो ताकि हमें भी एंथुजियाज्म आए और हम भी बहुत सारी वीडियोस लेके आए आपके लिए। ठीक है, और बहुत जल्दी हम जो स्टूडेंट्स पंजाब एग्जाम्स के प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए भी पंजाब जीके की वीडियोस इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। ठीक है, तो आपके प्यार के लिए, बहुत सारे प्यार के लिए बहुत सारा शुक्रिया। Thank you so much.